हेलो फ्रेंड्स, आज लेके आई हूँ मैं एक ऐसी barfi की recipe जिसे कहते हैं mohanthal. तो आप इसको ईज़िली तरीके से बना सकते हैं। तो मैं बिल्कुल परफेक्ट recipe लेके आई हूँ, तो एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करना। त्योहारों के दिन आ रहे हैं, आप इसको कभी भी बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। तो इसको बनाना बहुत इजी है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो इस recipe को बनाने के लिए सबसे पहले एक बर्तन में ले लेंगे हम बेसन। तो बेसन कोई भी आप ले सकते हैं जो आपके घर में हो। तो मैंने यहाँ पर दो कटोरी बेसन ले लिया है। आप कोई भी कटोरी सेट कर लीजिए, उसके हिसाब से मैं आप मेज़रमेंट कर सकते हैं। उसके बाद इसमें डाला है दो चम्मच देसी घी। मैं यहाँ पर ये देसी घी से बना रही हूँ। आप डालडा घी भी ले सकते हैं या रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, सरसों का तेल ना डालें। उसके बाद इसमें दो चम्मच हम तेल डालेंगे और उसके बाद हम हाथों से इसको अच्छे तरीके से रगड़ लेंगे। तो हाथों से मल लेने के बाद इसको दबा कर रख देंगे पंद्रह मिनट के लिए साइड में। तो पंद्रह मिनट हो चुके थे, तो हाथों से हम इसको अच्छे तरीके से दोबारा से मैश कर लेंगे। इससे क्या होगा कि इस barfi में बारीक बारीक दाने आएंगे, जो recipe में हमारा बिल्कुल danedaar बनेगी। तो उसके बाद हमें एक मोटी छलनी ले लेनी है। तो मैंने इस तरीके की छलनी ले ली है। उसके बाद बेसन को इसमें डाल लेंगे और डाल लेने के बाद हमें हाथों से हल्का से इसकी गुठलियाँ हैं वो तोड़ लेनी है। उसके बाद इसको छान लेंगे। तो छानना बहुत ज़रूरी है। अगर आप पतली छलनी का इस्तेमाल हमने यहाँ पर नहीं करना है, मोटी छलनी लेनी है, जिससे दाना हमारा एक एक मोटा मोटा आएगा और हम जब ये barfi बनाएंगे तो एकदम परफेक्ट recipe तैयार होगी। को छान लेने के बाद एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में मैंने आधा कटोरी घी का इस्तेमाल किया है। टोटल यहाँ पर मैंने आधा कटोरी घी लिया है, क्योंकि दो चम्मच मैंने यहाँ पर पहले ही इस्तेमाल कर लिया था और बचे हुए घी को भी इसमें डाल लेंगे। उसके बाद जो बेसन छान के लिया था उसको भी डालकर भून लेंगे। तो इस बेसन को भूनने में कम से कम आपको 10 से 12 मिनट लगेंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल भी हाई नहीं रखना है, लो टू मीडियम गैस पर ही सारा प्रोसेस करना है। तो धीरे धीरे भूनते जाएंगे तो जो बेसन का कलर है वो एकदम चेंज हो जाएगा। तो इस तरीके का कलर आ जाने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ दो आधा कप मलाई। तो मैंने यहाँ पर फ्रेश मलाई ली है जो आपके घर में होती है। तो रखी हुई मलाई नहीं डालनी है, फ्रेश मलाई ही लेनी है। और इसको एक से दो मिनट के लिए इसमें अच्छे तरीके से पका लेंगे। इससे क्या होगा कि barfi में टेस्ट अच्छा सा आएगा। आपको ना तो यहाँ पर मावा या मिल्क पाउडर डालने की ज़रूरत होगी। तो इस तरीके जब ये बैटर गाढ़ा हो जाएगा तो इसको निकाल लेंगे हम दूसरे बर्तन में। तो मैंने यहाँ पर चाशनी तैयार करनी है। तो उसी सेम कढ़ाई में मैंने एक कटोरी चीनी ले ली है, आधा कटोरी इसमें पानी डाल लेंगे। तीन से चार मिनट के लिए इसको पका लेंगे। तो तीन से चार मिनट हो चुके थे, वो इस तरीके से झाग में जो चाशनी हमारी गाढ़ी होनी शुरू कर दी है तो प्लेट पर निकाल लेंगे। तो चाशनी हम देख लेंगे। तो हल्की सी जब ये ठंडी हो जाए तो उंगलियों पर लगा के देखेंगे तो इस तरीके का इसमें तार बनना चाहिए। तो इस तरीके के हमें जो चाशनी है वो तैयार कर लेनी है। तो अब मैंने यहाँ पर गैस का फ्लेम बिल्कुल बंद कर दिया है। उसमें डाला है इलायची पाउडर। तो बंद गैस पर भी हमने जो बेसन लिया था उसको भी इसमें डाल लेना है।
तो थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालकर हम इसे चाशनी में अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। चाशनी हमारी गर्म होनी चाहिए, ठंडी नहीं होनी चाहिए। तो पहले हमने गैस का फ्लेम बिल्कुल बंद कर दिया है और बंद गैस पर भी हमने सारा प्रोसेस करना है। अगर आपकी चाशनी गाढ़ी हो गई है तो आपको दोबारा गैस जलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पर मेरा थोड़ा सा बैटर थोड़ा सा गीला है तो मैं इसे लो टू मीडियम गैस पर एक से दो मिनट के लिए इसको और पका लूँगी। तो एक से दो मिनट ही पकाना है, जो इस तरीके की कढ़ाई छोड़ना शुरू कर देगा तो हम इसमें लास्ट में डालेंगे एक चम्मच घी। घी डालने से क्या होगा कि जो मिक्सर में जो हमारी barfi जमाएंगे उसमें अच्छी सी शाइन आ जाएगी। तो इस तरीके का बैटर जो है वो तैयार हो चुका है, ये कढ़ाई छोड़ना शुरू कर दिया है। तो इसको निकाल लेंगे हम, मैं जिसने में barfi जमानी है तो इस तरीके का मैंने एक बर्तन ले लिया है, उसे ऑयल से घी से ग्रीस कर लेंगे। उसके बाद सारे मिक्स barfi वाला बैटर है इसमें निकाल लेंगे, इस तरीके से इसको फैला लेंगे। अच्छा सा हम प्लेन कर लेंगे, इस पर थोड़े से ड्राई फ्रूट लगा लेंगे। मैंने यहाँ पर बादाम का इस्तेमाल किया है, आप चांदी का वर्क भी ले सकते हैं, पिस्ता भी ले सकते हैं, या आप इसको ऐसे भी बना सकते हैं। तो इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे तीन से चार घंटे के लिए। तो तीन से चार घंटे हो चुके थे, जो barfi है वो अच्छी तरीके से हमारी सेट हो चुकी है। चाकू की सहायता से इसके पीस है वो कट कर लेंगे। तो इस तरीके से मैं इसके पीस है वो कट कर ले रही हूँ। आपका जैसा मन चाहे उस शेप में आप इसको कट कर सकते हैं। तो पीस कट करने के बाद एक पीस निकाल के दिखा रही हूँ। देखिए कितनी barfi है वो हमारी परफेक्टली तैयार हुई है। तो एक बार इसको ज़रूर ट्राई करना। त्योहारों के दिन आ रहे हैं, आप कभी भी इसको बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। तो मैं लेके आऊँगी आपके लिए ऐसे ही बेहतरीन recipe. तब तक के लिए बाय।